Hello everyone, how are you? Hope you will be fine. दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल RAJARSHEE CLASSES में। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ 10th स्टैंडर्ड साइंस पेपर 2 का चैप्टर नंबर 1 हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन। इसका जो ये थर्ड पार्ट है, दो पार्ट जो है हमने दे दिए हैं और वो यूट्यूब में आपको मिल जाएंगे। ओके, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बेल बटन पर क्लिक करना भी मत भूलना, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले जो है मिल जाएंगे। Okay, so let's we start the lesson chapter number 1 heredity and evolution का थर्ड पार्ट। ओके, तो इसके पहले दो पार्ट में हमने क्या देखा था? हाँ, हमने देखा था हेरिडिटी एंड हेरिडिटरी चेंजेस। ओके, हम्म, अ, उसमें जो है हमने ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन एंड ट्रांसलोकेशन जो डीएनए में जीन्स ट्रांसफ़र होते वक्त होता है उसके बारे में पढ़ा। देन हमने इवोल्यूशन के बारे में पढ़ा। हाँ, इवोल्यूशन क्यों होता है, कैसे होता है, उसके एविडेंस भी जो है, हम्म, अ, जो हमने, अ, 6 एविडेंस देखे, हाँ, जिसमें कि फर्स्ट था morphological evidence, then, uh, uh, sorry second is the anatomical evidence, then vestigial organ के बारे में हमने पढ़ा, पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट जो है हमने कनेक्टिंग लिंक्स देखे। हम्म, तो इसके बाद और जो है लास्ट वन एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस। तो अब, अ, आज हम ये थर्ड पार्ट में देखने वाले हैं Darwin's theory of a natural selection. Okay, तो इसमें जो है हम पहले डार्विन, अ, थियोरी के, डार्विन के बारे में, चार्ल्स डार्विन के बारे में जो है थोड़ी इन्फॉर्मेशन लेंगे। चार्ल्स डार्विन जो है, हम्म, बायोलॉजिस्ट थे, हम्म, और वो उन्हों, उनको जो है जियोलॉजी का भी पूरा नॉलेज था, हम्म, और इन्होंने जो है बहुत सारे देशों में जाकर स्टडी की, हम्म, बहुत सारे species, plant species, animal species, हाँ, इसके बारे में जो है न्यूमेरेबल स्पेसीज के बारे में उन्होंने जो है सैंपल कलेक्ट किए, उसकी स्टडी की, 20 साल तक उन्होंने स्टडी की उसकी, हम्म, और, अ, उसके बाद जो है उन्होंने, हाँ, एक थियरी दी, नेचुरल सिलेक्शन थियरी। ओके, तो, अ, इसके लिए उन्होंने एक बुक्स भी लिखी, ओरिजिन ऑफ स्पेसीज। ओके, तो, अ, या, ये जो उन्होंने स्टडी की उसमें, अ, जो है प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में, नेचुरल उनके हैबिटेट्स के बारे में, प्लांट्स, अ, अ, उन और एनिमल्स के बायोडाइवर्सिटी के बारे में, हम्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म और एक्सटिंक्ट एनिमल, हम्म, इन सब की जो है उन्होंने स्टडी की। हम्म, 20 साल तक काम करते रहे और उसके बाद में जो है उन्होंने, अ, अपना कंक्लूजन जो है दिया। ठीक है, तो इनका बहुत बड़ा हाथ है, हम्म, अ, जो इवोल्यूशन के, के स्टडी में। ओके, तो, अ, ये जो डार्विन है उनके बारे में अब हम आगे पढ़ेंगे। Charles Darwin had collected innumerable specimen of a plant and animal and depending upon the observation of those specimen और सभी स्पेसिमेन को ऑब्जर्व करने के बाद में ही publish the theory of a natural selection. उन्होंने नेचुरल सिलेक्शन की जो थियरी पब्लिश की। वो क्या कहता है नेचुरल सिलेक्शन थियरी? इट्स ये कहता है कि सर्वाइवल ऑफ अ फिटेस्ट, मतलब जो भी एनिमल है या प्ला प्लांट है वो जो है नेचर में कैसे सर्वाइव करता है, कौन सा एनिमल जो है वो फिट होता है सर्वाइव करते वक्त, इसके बारे में जो है उन्होंने इंफॉर्मेशन दी। For this purpose Darwin had publish a book title Origin of Species, और उसके लिए फिर जो है उन्होंने अपनी एक बुक्स भी बनाई जिसका नाम है ओरिजिन ऑफ स्पेसीज। तो which while explaining the concept Darwin says that all the organism reproduce prolifically. तो डार्विन ने कहा है कि ऑर्गेनिज्म जो है वो रिप्रोड्यूस प्रोलिफिकली, प्रोलिफिकली यानी बहुत सारे नंबर से, सभी जो एनिमल्स है वो रिप्रोड्यूस होते रहते हैं और रिप्रोडक्शन उनका बार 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 होते रहता है। तो वो जो है नंबर ऑफ टाइम्स जो है वो रिप्रोड्यूस होते रहते हैं और उनका पॉपुलेशन जो है वो बढ़ते रहता है। ओके, तो इस तरह से जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो रिप्रोड्यूस प्रोलिफिकली करते रहते हैं। All the organism compete with each other in a life threatening manner. और सभी एनिमल्स जो है बहुत मतलब रिप्रोड्यूस्ड होने की वजह से, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में रिप्रोड्यूस होने की वजह से उनको सर्वाइव करना भी जो है पॉसिबल करना पड़ता है। मतलब बहुत सारे लोगों को हैबिटेट्स चाहिए, बहुत सारे लोगों को खाना चाहिए, रहने के लिए जगह चाहिए। तो ये सब जो है इतने सारे एनिमल्स के जो स्पेसीज है या इतने सारे प्लांट्स के स्पेसीज है, सभी को चाहिए होता है। तो और हमारे जो लैंड पे उतना खाना उतना ये भी रहना ज़रूरी होता है। तो जो ऑर्गेनिज्म इस कंपटीशन में जो फिट है तो वही जो ऑर्गेनिज्म है वो सर्वाइव करते रहता है। और जिसे ये सब बातें नहीं मिलती है, वो कॉम्पीट नहीं कर पाता है, तो वो जो है फेल हो जाता है। So in this competition only those organism sustain which show the modification essential for winning the competition. और इस कॉम्पिटिशन्स में वही ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करता है जो अपने आप में जो है एटमॉस्फेयर के हिसाब से अपने आप को चेंज करता है, मॉडिफाइड करता है, हम्म, और वो जो है कंपटीशन जीत जाता है, ओके, और सर्वाइव करता है। However besides this natural selection also play important role because nature selects only those organism which are fit to live and the rest perish. और नेचुरल सिलेक्शन में ये भी बताया गया है कि वही एनिमल्स, वही ऑर्गेनिज्म जो है नेचर सिलेक्ट करता है जो उसमें नेचर में फिट होता है। हम्म, मतलब उस नेचर को जो है वो एक्सेप्ट करता है, हम्म, उसमें जो है वो सरवाइव कर लेता है। तो वही ऑर्गेनिज्म जो है नेचर भी जो है सिलेक्ट करता है, और बाकी के सभी जो है वो फिर डिमिनिश हो जाते हैं। Sustaining and selected organisms can perform reproduction and thereby give rise to the new species with their own specific character. Okay, और सस्टेनिंग मतलब जो उस एटमॉस्फेयर को एक्सेप्ट कर रहा है, उसमें जो है सर्वाइव कर रहा है, हाँ, वही ऑर्गेनिज्म, और जो ऑर्गेनिज्म नेचर सिलेक्ट कर रहा है can perform reproduction, और वो जो है फिर आगे आगे रिप्रोडक्शन करते जाता है, उसका पॉपुलेशन जो है बढ़ते जाता है, and thereby give rise a new species, और वो जो है नए नए स्पेसीज हमें देते जाता है। सो, और वो जो नया स्पेसीज आता है वो एक स्पेसिफिक कैरेक्टर के साथ में आता है, क्योंकि वो एडजस्ट करके अपने आप को मॉडिफाई करके जो है वो सर्वाइव करता है, तो उसका जो रिप्रोडक्शन होता है, वो जो नया स्पेसीज देता है वो एक स्पेसिफिक कैरेक्टर्स के साथ में आता है। Okay, Darwin's theory of a natural selection was widely accepted for long duration. और डार्विन थियरी को जो है, जो उन्होंने नेचुरल सिलेक्शन थियरी दी थी, उसको वो सभी तरफ जो है एक्सेप्ट किया गया, और बहुत लॉन्ग टाइम तक जो है एक्सेप्ट किया गया। और उस जब डार्विन की थियरी आई थी तो उसके पहले जो है सब लोग जो है ऑलमाइटी को ही मानते थे, मतलब भगवान ने ही सब EVOLUTION किया है, हाँ, ऐसा ही वो मानते थे, हाँ, लेकिन जैसे ही डार्विन की थियरी, चार्ल्स डार्विन की थियरी आई, तो हमें पता चला कि ये जो लाइफ है, हाँ, वो साइंटिफिकली जो है उसका प्रूफ है, वो कैसे आई, और वही जो बातें हैं डार्विन ने अपने थियरी में भी बताई। Okay, so however some objection were raise against the theory, लेकिन उसके बाद में बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन के बाद में उनके थियरी पे कुछ ऑब्जेक्शंस आए। Some of the main objections are, यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्शंस जो है किस पे लिए गए वो दिया गया है। तो फर्स्ट है natural selection is not the only factor responsible for EVOLUTION. तो चार्ल्स डार्विन ने क्या कहा था आ, कि जो नेचर है नेचर में जो भी ऑर्गेनिज्म जो है सर्वाइव कर लेता है उसको एक्सेप्ट कर लेता है और जो है कॉम्पीट में जीत जाता है वही जो ऑर्गेनिज्म है वो आगे नेचर भी उसे सिलेक्ट करता है तो और वही जो है आगे अपना पॉपुलेशन बढ़ाता है। तो natural selection is not the only factor responsible for evolution लेकिन बाकी लोगों ने कहा कि सिर्फ नेचुरल सिलेक्शन यही एक फैक्टर रिस्पॉन्सिबल नहीं है EVOLUTION के लिए, EVOLUTION के लिए और भी कुछ कारण होंगे, हाँ है। तो Darwin did not mention any explanation about useful and useless modification. अब डार्विन की थियरी में उन्होंने बताया है कि जो भी ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करता है, अपने नेचुरल नेचर को एक्सेप्ट कर लेता है, तो वो और उसमें जो कुछ भी वो अपने सर्वाइव करते वक्त मॉडिफिकेशन करता है तो वो मॉडिफिकेशन यूज़फुल है या यूजलेस है, उसके बारे में जो है डार्विन साहब ने कुछ नहीं बताया था। ओके, सो नेक्स्ट थर्ड जो पार्ट है, there is no explanation about slow changes and abrupt changes. और डार्विन साहब ने जो है ये जो चेंजेस हो रहे हैं वो स्लो चेंजेस हो रहे हैं कि बीच बीच में कुछ एब्रप्ट भी आ रहे हैं, मतलब जैसे अर्थक्वेक है या फिर वोल्केनो इरप्शन है, उसके वजह से, तो ये जो एब्रप्ट्स भी आ रहे हैं इसके बारे में भी जो है उन्होंने कुछ भी एक्सप्लेनेशन नहीं दिया है। तो इसीलिए जो है इनके, इनके जो थियरी पे कुछ ऑब्जेक्शंस आए। Okay, so irrespective of all this objection Darwin's work on EVOLUTION has been milestone. लेकिन ये जो ऑब्जेक्शन हमने देखे इसको छोड़कर बाकी जो डार्विन, चार्ल्स डार्विन का जो वर्क है वो एक माइलस्टोन है, मतलब एक जो है धमाका है, ठीक है। उसके पहले क्योंकि किसी ने भी जो है इस EVOLUTION के बारे में कोई भी स्टडी नहीं की थी, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं introduction to scientist. Charles Robert Darwin, इनका जन्म हुआ था 1809 को और 1882 को जो है इनकी डेथ हुई। This English biologist propose the theory of EVOLUTION. ये जो है इंग्लिश बायोलॉजिस्ट थे और इनको जियोलॉजी का भी जो है बहुत सारा नॉलेज था। Propose the theory of EVOLUTION, EVOLUTION की जो है थियरी इन्होंने पहली जो थियरी है उन्होंने दी। He shows that all the species of a living organisms have been gradually evolved over the period of a thousands of year from common ancestor. तो uh, चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन ने क्या कहा हाँ, कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है हम्म, और उसके जो स्पेसीज है हम्म, वो जो है बहुत ग्रेजुअली इवॉल्व हुए। मतलब इनको जो है डेवलप होने में थाउजेंड्स ऑफ़ ईयर लग गए और ये जो सभी ऑर्गेनिजम्स है इनका एक कॉमन एंसेस्टर है। मतलब एक ही एंसेस्टर है जिससे कि ये उनमें मॉडिफिकेशन मॉडिफिकेशन होते गया होते गया होते गया और जो है फिर ऑर्गेनिजम्स बढ़ गए और उससे जो है बहुत सारे प्लांट बहुत सारे एनिमल्स जो है बने। So he propose that principle of a natural selection is responsible for this evolution और इन्होंने जो अपनी थियरी दी थी नेचुरल सिलेक्शन तो इसी से जो है यही जो है नेचुरल सिलेक्शन थियरी ही रिस्पॉन्सिबल है फॉर EVOLUTION तो नेचुरल सिलेक्शन थियरी में उन्होंने बताया कि वही एनिमल्स और प्लांट सर्वाइव करेंगे जो अपने आप को उस नेचर में ढाल देंगे या फिर अपने आप में कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे और सर्वाइव करेंगे वही जो है वो फिर बाद में जो है डेवलप होते जाएँगे रिप्रोड्यूस करते जाएँगे और उनका जो पॉपुलेशन है वो बढ़ते जाएगा। So next is the Lamarckism okay तो जीन बैप्टिस्ट लैमार्क जो है propose that morphological changes occurring in living organism are responsible for evolution and the reason behind those morphological changes is activities or laziness of that organism. Mm. He called this concept as principle of use or disuse of organs. Mm. तो ये जो साइंटिस्ट है लैमार्किज्म इन्होंने जो है अपनी एक थियरी दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस जो हमने पहले ही पढ़ा था हाँ, कि जो बाहर से जो हमको दिख रहे हैं वो सभी चेंजेस तो जो मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस है occurring in living organisms are responsible for evolution ये जो मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस है वही जो है रिस्पॉन्सिबल है EVOLUTION के लिए। And the reason behind those morphological changes is और उसके बाद में उन्होंने उसका रीज़न क्या दिया? हाँ कि जो एक्टिविटीज़ जो दिखती है एनिमल ऑर्गेनिजम्स की तो अगर बहुत ज़्यादा एक्टिव होगा हाँ तो वो जो है आ, मतलब आगे बढ़ेगा और वो जो लेजीनेस अगर उसमें होगा उस ऑर्गेनिज्म में तो वो वही पे जो है डिमिनिश हो जाएगा। So he called this concept as principle of use or disuse of organs तो इस प्रिंसिपल को उन्होंने क्या कहा? Use or disuse of organ मतलब उनके जो ऑर्गन्स है जो एक्टिव है मतलब एक ऑर्गन नहीं मतलब एक ऑर्गेनिज्म नहीं तो उस ऑर्गेनिजम्स के पूरे पार्ट्स भी अगर वो एक्टिव है या फिर लेजी लेजीनेस है उसमें तो वो जो है कोई काम का नहीं होता है। जो एक्टिव है वही जो है आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो उसको जो है इस प्रिंसिपल को उन्होंने क्या नाम दिया, use or disuse of organ. Further he said, आगे उन्होंने बताया कि he said that the neck of a giraffe has become too long due to uh, browsing on leaves of tall plant um, by extending their neck for several generations. Um, Similarly, shoulders of the uh, iron smith have become very strong due to frequent hammering movements. Okay, तो यहाँ पे उन्होंने आ, क्या कहा है कि जो जिराफ है आ, जिसकी आ, जो नेक है वो अब जो है बहुत लंबी है, पर इसके बहुत सालों पहले जो है जिराफ जो है उसकी नेक बहुत छोटी थी, पर आफ्टर द लॉन्ग पीरियड, तो शुरुआत में जो है बहुत सारे एनिमल जो है होने की वजह से उनको जो है खाना जो है जो झाड़ की पत्तियाँ हैं वो मिलना मुश्किल हो, होने लगा। तो बाकी के जो जानवर है वो नीचे की सारी पत्तियाँ जो है वो खाने लगे। बची क्या है तो फिर ऊपर की पत्तियाँ। तो ये जो ऊपर की पत्तियाँ है वो खाने के लिए हमें जो मतलब जिराफ को जो है गर्दन जो है अपनी ऊँची करनी पड़ी। मतलब ये जो अगर ट्री है तो इसके नीचे के जो पत्ते हैं वो सभी एनिमल्स जो है वो खा लेंगे, लेकिन जो ऊपर की बची वाली पत्ती है तो उसके लिए जो है जिराफ ने अपनी जो है गर्दन ऊँची करना शुरू कर दिया। तो पहले जो मतलब उनकी जो पहली पीढ़ी है उसने जो है मतलब हमेशा जो है उसकी गर्दन ऊँची करने की कोशिश करते गए। इसको मतलब ये जो ऑर्गन है वो एक्टिव हो गया। नेक्स्ट जो जनरेशन में फिर जो दूसरा आया उसकी गर्दन और ज़्यादा थोड़ी ऊँची हो गई। तो इस तरह से जो है गर्दन जो है ऊँची करते करते ये जो है जिराफ की गर्दन जो है ऊँची हो गई। तो इस तरह से जो है सरवाइव करने के लिए सभी जो जानवर है अपने आप में कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन जो है करने लगे और वो जो है उस नेचर में सरवाइव करने लगे। तो इस तरह से जो जिराफ ने भी जो है जनरेशन टू जनरेशन जो है उसमें कुछ ना कुछ जो है डेवलपमेंट आते गया और आज जो हमें जो दिखते हैं उस तरह से जो है वो दिखते हैं, ठीक है। तो ये जो जिराफ है उसको डेवलप होने में एक या दो या सडन होने वाली ये प्रक्रिया नहीं है, ये बहुत इसको जो है लंबा जो है ड्यूरेशन लगा, लंबा टाइम लगा। ओके, वैसे ही जो है shoulder of the iron smith, shoulder of iron smith have become very strong due to frequent जो है हैमरिंग मूवमेंट. ये आयरन स्मिथ जो है, हम्म, ये भी जो एनिमल्स है, वो अपना जो है शोल्डर जो है ज़्यादा मतलब बार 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 यूज़ कर रहे थे, हैं, किस लिए? हैमरिंग करने के लिए। तो इसलिए जो है वो शोल्डर उनका एक्टिव हो गया, और वो जो एक ऑर्गन है वो स्ट्रांग हो गया। तो वही जो है जो कैरेक्टर है वो नेक्स्ट जनरेशन में आ गए। तो इस तरह से जो है एक एक कैरेक्टर को जो है मॉडिफाइड होते गए और वो जो है दूसरे तीसरे चौथे ऐसे जनरेशन में जाते गए। So wings of a bird like ostrich and emu have become weak due to no use. तो ये जो ऑस्ट्रिच है और ईमू है, ये सेम दिखते हैं। तो इनके जो विंग्स है वो कुछ भी काम के नहीं है क्योंकि वो उड़ नहीं पाते हैं। तो वो रन फास्ट करता है ऑस्ट्रिच, आपको मालूम है। तो इसके विंग्स जो है वीक होने की वजह से उसका कोई यूज़ ही नहीं रहा। हाँ, तो आगे के जो भी जनरेशन आए उसमें भी जो है वैसे ही डेवलप हुए। Legs of the birds like swan and duck have become useful for swimming due to living in water and snakes um, have lost their legs by modification in their body for burrowing habit. Hmm, तो जो बर्ड्स है लाइक स्वैन और डक है, ये बहुत सारा टाइम जो है उन्होंने कहाँ पे बिताया? पानी में बिताया। तो इसलिए उनके लेग्स जो है स्विमिंग के लिए वो काम में आ गए। हाँ, मतलब वो एक्टिव रहे हमेशा, हाँ, पानी में होने की वजह से, तो वो स्विमिंग के लिए जो है वो काम में आ गए। तो ये जो है उसमें चेंजेस आ गया। Due to the living in water and snakes have lost their legs. और स्नेक्स जो है उन्होंने उस स्नेक्स जो है पहले उसको लेग्स थे, लेकिन उसकी जो है बरोविंग हैबिट है, मतलब गड्ढे में जो है रहने की हैबिट के वजह से और ज़मीन पर स्क्रॉल करने की वजह से उसके लेग्स जो है कोई काम के नहीं रहे और कुछ जनरेशन के बाद में वो निकल गए। ठीक है, तो इस तरह से जो है all these examples are types of acquired character. ये सभी जो एग्जाम्पल हमने देखे वो सभी एक्वायर्ड किए वाले कैरेक्टर हैं। हम्म, मतलब पहले वो अलग थे लेकिन उसके बाद में जो है उनमें कुछ चेंजेस आ गए, जनरेशन टू जनरेशन उसमें जो है कुछ कैरेक्टर्स उन्होंने एक्वायर्ड किए। Okay, and are transferred from one to another generation, और वो ट्रांसफर होते गए एक से दूसरे जनरेशन में। This is called as the theory of inheritance of acquired character और लेमार्क, लेमार्किन। ओके, इसी को जो है क्या कहा जाता है, theory of inheritance of acquired character. मतलब कुछ कैरेक्टर्स जो है उन्होंने एक्वायर किए हैं और वो इनहेरिट किए। ओके, हाँ, इसे जो है inheritance of acquired characters theory भी कहा जाता है या फिर लैमार्किन की थियरी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने जो है इसको बताया। ठीक है, तो यहाँ पे जो है उनके बारे में कुछ इंट्रोडक्शन दिया है। Introduction of a scientist Jean Baptiste Lamarck, इनका जन्म हुआ 1744 को और उनकी मृत्यु हुई 1829 को। Lamarck propose that the activity of the organisms are responsible for their evolution. तो लैमार्क जो है क्या कहते हैं कि एक्टिविटी जो है ऑर्गेनिज्म की वो रिस्पॉन्सिबल होती है इवोल्यूशन के लिए। मतलब अगर बहुत ज़्यादा एक्टिव है वो ऑर्गेनिज्म या उसका कोई पार्ट अगर खूब एक्टिव है, बहुत ज़्यादा एक्टिव है, तो वो जो है धीरे धीरे नेक्स्ट जनरेशन में रिप्रोड्यूस होने के बाद में, नया आने के बाद में उसमें जो वो कैरेक्टर जो है ट्रांसफ़र होते हैं और इस तरह से जो है EVOLUTION होता है। सो दिस फ्रेंच नेचुरलिस्ट, ये फ्रेंच नेचुरलिस्ट थे, propose that each animal और plant undergo some changes in its life span and those changes are transferred to the next generation and such changes occur in next, next sequent generation too. इनका कहना है कि हर एक जो एनिमल और प्लांट है उसमें जो है कुछ चेंजेस होते जाते हैं उनके पूरे लाइफ में, और ये जो चेंजेस होते हैं वो ट्रांसफ़र करते हैं नेक्स्ट जनरेशन में, और वो नेक्स्ट जनरेशन दूसरे उसके नेक्स्ट जनरेशन में, और उसके जो चेंजेस है सब्सिक्वेंटली जो है पास आउट होते जाते हैं generation to generation. Next, development of a organ Uh, due to specific activities of their, uh, uh, degeneration due to no use at all was widely accepted, but transfer of those character, um, uh, from generation to generation was rejected. तो इन्होंने ये जो बताया हमें, uh, uh, कि, uh, जो भी ऑर्गेनिजम्स है वो, uh, एक्टिव, उसके एक्टिवनेस की वजह से जो है उसमें चेंजेस आते हैं, हाँ, और वो जो, जो नया रिप्रोड्यूस करता है वो उसमें वो कैरेक्टर चले जाते हैं। हम्म, तो ये जो उन्होंने बताया, हम्म, तो उसमें जो है, आ, आ, जो एक्टिविटीज़ होती है, स्पेसिफिक एक्टिविटीज़, अम, जो है are there degeneration due to no use of all was widely accepted. मतलब इ-, इ-, उन, उन्होंने जो कहा कि सभी, अ, ऑर्गन्स जो है अपने एक्टिविटीज़ के साथ में आगे बढ़ता है और जो जिस ऑर्गन्स का यूज़ नहीं होता है वो फिर डिजनरेट होते जा, जाता है। इस थियरी को एक्सेप्ट किया गया, but transfer of those character from generation to generation, लेकिन ये जो कैरेक्टर्स है वो जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र हो रहे हैं कि रिजेक्ट हो रहे हैं उसके बारे में उन्होंने कुछ भी नहीं बताया। तो because it has been verified many times that modification brought in us are not transfer to next generation and thereby Lamarck's theory was disprove. तो आगे देखा गया कि उन्होंने जो बताया है कि सभी जो एक्टिव जो एक्टिविटीज़ है हाँ, उस ऑर्गेनिजम्स की वो जो है ट्रांसफ़र होती है दूसरे नेक्स्ट आने वाले जो है ऑफस्प्रिंग में, लेकिन ये जब देखा गया तो वो नहीं पाया गया। मतलब हर एक जो एक्टिव ऑर्गन्स जो है उस नेक्स्ट जनरेशन में नहीं दिखा, तो इसीलिए जो है लैंडमार्क की थियरी जो है डिस्प्रूव हो गई। The living organism can transfer the character which it has acquired to the next generation. तो living organism can transfer the characters which it has acquired. जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो जो कुछ कैरेक्टर एक्वायर्ड करता है, मतलब उस एटमॉस्फेयर के हिसाब से जो है अपने आप को डेवलप करता है, एक्वायर्ड करता है, तो वही जो है नेक्स्ट जनरेशन में पास होते हैं। This is called ancestor of acquired character. इस थियरी को क्या कहा जाता है? एंसेस्ट्री ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर। मतलब जो भी एटमॉस्फेयर के हिसाब से या फिर नेचर के हिसाब से वो जो अपने आप को ढालता है, वो अपने आप को चेंज करता है, और वो जो एटमॉस्फेयर को अडॉप्ट करता है तो वही जो है सर्वाइव करता है और वही जो है नेक्स्ट जनरेशन में जाता है। और ये जो एक्वायर्ड कैरेक्टर उसमें आते हैं तो इसी को क्या कहा जाता है? Ancestry of acquired character. Okay, next speciation. इसमें क्या दिया है कि formation of a new species of a plant and animal is the effect of evolution. जो भी न्यू स्पेसीज जो प्लांट्स और एनिमल की डेवलप होती है वही जो है मतलब वही जो है EVOLUTION कहलाती है। Formation of a new species of a plant and animal is the effect of evolution. Species is the group of organism. Species जो है एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है that can produce fertile individual through natural reproduction. और ये जो स्पेसीज है, स्पेसीज ऑफ अ ग्रुप में ऑफ ऑर्गेनिजम्स में जैसे कि बहुत सारे एनिमल्स हैं, डॉग है, कैट है, टाइगर है, लायन है, एलिफेंट है, जिराफ है, बहुत सारे जो है एनिमल्स हैं। तो उसमें भी जो है अलग-अलग, मतलब जैसे डॉग है, डॉग की बहुत सारी वेराइटीज़ हैं, कैट की बहुत सारी अलग-अलग वेराइटीज़ हैं, आपको एलिफेंट्स की या सॉरी या टाइगर जो है उसकी भी बहुत सारी वेराइटीज़ जो है मिलती है आजकल, दिखती है। तो ये जो सभी वेराइटीज़ हैं वो उसे हम स्पेसीज कहेंगे अलग अलग स्पेसीज। तो ये जो अलग अलग स्पेसीज है, मतलब डॉग की अलग अलग वेराइटीज जो मिलती है उसकी एक स्पेसीज, तो इसका जो ग्रुप है, ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है, that can produce fertile individual through natural reproduction. तो उनको जो है जब वो फर्टाइल करते हैं, जब बच्चे को जन्म देते हैं तो उन उन्हें जो है अलग अलग एटमॉस्फेयर में, अलग अलग नेचर में वो जो है देते हैं, उनका टाइम भी जो है वो अलग अलग होता है। So each species grow in a specific geographical condition. हर एक स्पेसीज को जो है की जो है अलग अलग जोग्राफिकल कंडीशन होती है। हाँ, मतलब एक स्पेसीज की अगर जोग्राफिकल कंडीशन अलग है तो दूसरे स्पेसीज भी अलग है। तो जो वहाँ पे रहता है वही उसी कंडीशन, उस जोग्राफिकल कंडीशन को वो एक्सेप्ट करता है और उसी इसमें जो है वो जो है ग्रो करता है, ठीक है। तो हर एक जो स्पेसीज है, हाँ, जिस जोग्राफिकल कंडीशन में वो रहता है, हाँ, उस हिसाब से वो अपने आप को जो है डेवलप करता है और उनका जो रिप्रोडक्टिव टाइम भी जो होता है वो भी अलग अलग होता है। So their food, habitat, reproductive ability and periods is different. सभी स्पेसीज का जो है फूड अलग होता है, उनका हैबिटेट अलग होता है, उनका रिप्रोडक्टिव एबिलिटी जो है वो भी अलग होती है, उसका टाइम जो है वो अलग होता है, उनका पीरियड जो है वो अलग होता है। So however genetic variation is responsible for formation of new species is from earlier one. तो जेनेटिक वेरिएशन जो है हमने पहले देखा था, पहले पार्ट में ही, तो जेनेटिक वेरिएशन भी जो है रिस्पॉन्सिबल है to formation of a new species. Besides geographical and reproductive changes are also responsible. Genetic variation जितना इम्पोर्टेंट है उतना ही जो है जोग्राफिकल कंडीशन, मतलब वो जिस एरिया में रह रहा है, जिस वातावरण में रह रहा है, तो वो भी जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। And reproductive changes are also responsible, मतलब जोग्राफिकल एंड रिप्रोडक्टिव चेंजेस, उसके रिप्रोडक्टिव जो चेंजेस है वो भी जो है रिस्पॉन्सिबल होते हैं उस एनिमल को डेवलप होने में। Similarly geographical or reproductive isolation also leads to speciation. Geographical और रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन मतलब एक आधा जो एनिमल है, जैसे गोट लो या फिर काऊ लो, तो ये जो है मतलब एक जोग्राफिकल कंडीशन में रहने वाला जो काऊ है या फिर दूसरे जोग्राफिकल कंडीशन में रहने वाला जो काऊ है, तो वो उसी हिसाब से उसी एरिया में जो है वो डेवलप करेगा। और रिप्रोडक्टिव भी जो है वो वहीं पे करेगा। हाँ पर अगर इन दोनों काउज को मतलब जो अलग अलग जियोग्राफिकल कंडीशन में रहने वाले हैं हाँ इनको अगर मेट किया जाए, इनका जो अगर मिलन किया जाए हाँ, तो वो एक तो सर्वाइव कर सकता है या फिर वो आइसोलेशन में आइसोलेट रहता है मतलब वो कुछ नहीं करेगा वहाँ पे जनरेशन नहीं बढ़ेगा। तो इसका मतलब क्या है कि हर एक जो जोग्राफिकल कंडीशन के हिसाब से जो एनिमल वहाँ पर रहता है वो वहीं पे जो है वो रिप्रोडक्शन का सिस्टम जो है वो कैरी होता है, ठीक है? Human evolution next is the human evolution अब ह्यूमन का इवोल्यूशन कैसे हो गया? बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है ये। The biodiversity that is known today has been said to be form from very simple unicellular organisms due to evolution तो ये जो बायोडाइवर्सिटी जो हमें दिख रही है अभी एनिमल्स की भी प्लांट्स की भी बायोडाइवर्सिटी बहुत मतलब जो है प्लांट्स की संख्या बढ़ गई है एनिमल्स की संख्या बढ़ गई है हाँ, उसमें स्पेसीज जो है अलग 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 बढ़ गए हैं उनके भी बहुत सारे। So that is known today has been said to be form from very simple unicellular organism और इसकी शुरुआत जो है कैसे हुई थी? यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म से। हमने पहले ही पढ़ा था हाँ, कि एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स जो है प्रो कैरियोट वो क्या होने लगा? जो है डेवलप होके जो है वो यूकैरियोट हुआ then जो है वो यूनिसेलुलर में कन्वर्ट हुआ, फिर जो है वो मल्टी सेलुलर हुआ। तो इस तरह से जो है आज जो हम दिख रहे हैं, यहाँ तक का जो एक सफ़र है हमने जो है तय किया तो शुरुआत कहाँ से हुई थी? यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म से और अब जो है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स जो है वेल जैसे बड़े बड़े और जो एनिमल्स हमको दिखते हैं। So in this evolution origin of a human evolution can be shown as per the picture given below. तो ह्यूमन का जो इवोल्यूशन है नीचे पिक्चर्स दी है इसमें जो है दिया गया है ये हम बाद में पढ़ेंगे। So origin of a human evolution can be shown as per the picture given below. उसका इवोल्यूशन कैसे होते गया वो पिक्चर में दिया गया है। Last dinosaur disappear approximately seven crore year ago. तो जो uh, सबसे लास्ट जो एनिमल कहा जाता है डायनासोर। तो यो जो डायनासोर डिसअपियर्ड होके अप्रोक्सीमेटली कितने करोड़ ईयर हो गए? सेवन करोड़ ईयर्स का टाइम जो है बीत गया। At that time monkey like animal are said to be evolve. और उसी टाइम में मंकी लाइक एनिमल मतलब अभी जो मंकी दिखते हैं उस टाइप का जो एक एनिमल जो है इवॉल्व हुआ।
From some ancestors who were more or less similar to the modern lemur. तो ये जो मंकी लाइक एनिमल जो इवॉल्व हुआ वो किसके जैसे दिखता था? मॉडर्न ल्यूमर के जैसे। हम्म, मतलब अभी जो हम ल्यूमर देखते हैं उसके जैसे वो जो है हम्म, दिखता था। So tail of these monkey like animals of Africa is said to be disappeared about four crore year ago. और इस जो मॉडर्न ल्यूमर टाइप के टाइप से दिखने वाले मंकी की जो है टेल, हम्म, वो जो है अफ्रीका में जो उसको देखा गया तो उसकी टेल जो है वो डिसअपियर हो, हो गई थी। तो ये जो एनिमल्स है वो सर्वाइव मतलब घूमते थे इधर से उधर, मतलब यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ। तो जो ये मॉडर्न ल्यूमर टाइप का टेल वाला जो मंकी लाइक एनिमल्स जो था, उसकी टेल कहाँ पर डिसअपियर हो गई? अफ्रीका में जो मंकी पाए गए उसमें जो है डिसअपियर हो, हो, होके दिख दिख गई थी। और वो कब? Four crore year ago, four crore year ago. So they developed due to uh, enlargement in brain, their uh, hands were also improved and thus ape like animals were evolved. Hmm. और उसके बाद में धीरे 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 जो है उनका ब्रेन जो है वो बढ़ने लगा। तो ये जो ब्रेन उनका जो है बढ़ने लगा, तो आ, क्या हुआ आ, कि उनको उनके हैंड्स भी जो है उसमें भी डेवलप इम्प्रूवमेंट आने गए आते गए। And thus ape like animals were evolve. और तो उसके बाद में जो है एक ऐप लाइक एनिमल जो है हमें दिखने लगा। Meanwhile this ape like animal reaches the south and north east Asia. और ये जो है सभी एनिमल्स एक जगह से दूसरी जगह पे जाते रहते हैं। तो ये जो ऐप लाइक एनिमल्स है फिर कहाँ पे गया? South and north east Asia में। And finally evolve into gibbon and orangutan. और उनका जो है चेंजेस किसमें हुआ? गिबॉन एंड ओरांगुतान में हुआ। ठीक है। So next remaining ape like animal stayed in Africa. और रिमेनिंग जो एप लाइक एनिमल्स है वो ये जो एप लाइक एनिमल्स है बाद में जो है जो बचे वाले जो एप लाइक एनिमल्स थे वो अफ्रीका में जो है स्टे कर गए, मतलब रह गए। Okay, and from them gorilla and chimpanzee evolved about 2.5 crore year ago. और उसमें जो है गोरिल्ला और चिंपांजी जो है वो इवॉल्व कर गए। रिमेनिंग जो है अफ्रीका में रह गए और बाकी जो है गोरिल्ला और चिंपांजी 2.5 करोड़ ईयर एगो जो है इवॉल्व हो गए, फिर से उसमें चेंजेस आ गए। Evolution of some of the 2 crore year old species of a ape seems to be occurred in different way. और ये जो इवॉल्व हुए वाले जो एप है वो two crore year old species of ape seems to be occurred in a different way. वो जो है अलग जो है दिखने लगे। So they had to use their hands more for eating food and other work. तो वो जो है वो जो है अपने हाथ का जो है यूज़ बाकी सब दूसरे कामों के लिए भी जो है करने लगे, ईटिंग के लिए या फिर दूसरे काम करने के लिए भी जो है वो यूज़ करने लगे। तो यहाँ पे जो है हम ये देखेंगे इनका डेवलपमेंट। फर्स्ट जो है आपको दिख रहा है यहाँ पे एंशियंट एनिमल्स लाइक ल्यूमर। तो पहले जो मंकी लाइक एनिमल्स हमको दिखा था वो क्या था, आ, आ, वो कैसे दिखता था, लाइक ल्यूमर के जैसे, जिसमें कि यहाँ पे टेल दिख रही है डेवलप हुई। और उसके बाद में जो है आ, वो कब डेवलप हुआ था, seven crore year ago, seven crore year ago. Next जो है उसमें कुछ और चेंजेस हो गए, यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो इसकी टेल जो है डिसअपियर हो गई है। इजिप्टोपिथेकस, ये जो सेकंड जो ये है, हाँ, उसका डेवलपमेंट है इजिप्टोपिथेकस, ये जो फोर करोड़ ईयर एगो जो है डेवलप हुए। उसके बाद में जो आया ड्रायोपिथेकस, ये जो है two lakh fifty thousand year ago का जो है, हाँ, इसमें भी थोड़ा सा चेंज दिख रहा है हमको। हैंड्स जो है आ, मतलब ज़मीन पे टच होते थे वो जो है अब थोड़े ऊपर आ गए हैं, उसमें थोड़ा सा चेंजेस हो गया है। नेक्स्ट जो है रामापिथेकस आए, ये एक एक लाख करोड़ ईयर एगो आए, और इसमें जो है इनकी जो पीठ है वो थोड़ी सी जो है स्ट्रेट होते हुए दिख रही है हमें। हैंड्स भी जो है अब बहुत ऊपर आ गए हैं, मतलब पैर भी जो है सर सीधे हो गए हैं उनके। Then ऑस्ट्रेलोपिथेकस में जो है ये fourteen thousand sorry fourteen lakh years ago आए, इनका डेवलपमेंट हुआ। तो ये जो है हैंड्स का जो है या इनके हैंड में जो है कुछ औजार भी दिख रहे हैं, मतलब कुछ काम करने लगे ये। तो इनकी पीठ जो है वो थोड़ी सीधी हो गई है अभी। और तो नेक्स्ट जो है स्किल्ड ह्यूमन, ये ट्वेंटी लाख ईयर एगो आए, तो ये जो है अब कुछ काम भी करने लगे हैं और इन ये जो है सीधे चलने लगे हैं और इनमें कुछ स्किल्ड आ गया है अभी। नेक्स्ट जो है फिफ्टीन लाख ईयर एगो में जो है पूरी तरह से मतलब एट्टी परसेंट जो है डेवलपमेंट इसमें दिख रहा है। मैन विथ इरेक्ट पोस्चर, मतलब ये जो है पूरा सीधा हो गया है अभी। हम्म, और नेक्स्ट जो है नियंदरथल आए, मतलब हमारे जैसे आदमी की जो है बन गए फिर। तो one lakh fifty thousand year ago जो है नियंदरथल आए। वो तो बहुत काम भी करने लगे, ठीक है, शिकार वगैरह सब करने लगे। नेक्स्ट जो है क्रो मैग्नॉन जो आए, Cro Magnon man fifty thousand year ago जो है वो आए। तो ये जो है फुली डेवलप हो गए थे फिर। तो ये जो है जर्नी है ह्यूमंस की। अब हम देखेंगे आगे। Those apes started to live on land as the forest started to decline due to dry environment. तो ये जो एप्ला एप्लाइक्स एनिमल्स है, ये बाद में जो है कहाँ पे रहने लगे, लैंड पे रहने लगे। मतलब ये झाड़ों पे जो उनका पहले जो ये जाता था, लाइफ जाता था, तो वो लैंड पे रहने लगे। As the forest started to decline due to dry environment. और लैंड पे रहने की वजह से जो है जब फॉरेस्ट में कुछ मतलब एनवायरमेंटल चेंज से जो है कुछ खतरा होने लगा, हाँ, तो वो जो है एनिमल्स भी जो है डिक्लाइन होने लगे। So their num lumbar bones developed in such a way that they started to stand in erect posture in grassland. तो उनका जो ल्यूमर बोन है, lumbar bones developed in such a way that they started to stand in a erect posture in grassland and thereby their hands become available for us any time. तो जब ये मतलब इनका जो पोस्चर है वो इरेक्ट पोस्चर होने लगा, मतलब ये सीधे जो है खड़े रहने लगे, तो जैसे ये है, तब जो है ये जो है grass stand in erect posture in grassland and thereby their hands become available for us. और तब जो है इनके हैंड्स भी जो है जो है काम करने लगे थे। So these these first human like animal with erect posture which were using their hands have evolved about 2 crores year ago. हम्म, और ये जो फर्स्ट ह्यूमन लाइक एनिमल्स है, हम्म, ये जो है फर्स्ट ह्यूमन लाइक एनिमल्स मतलब ये नियंदरथल से जो आगे बढ़ रहा है, तो ये first human like animals with erect posture, और वो जो है एक बिल्कुल अपने बैक बोन पे जो है उनका बैक बोन जो है वो सीधा हो गया था, और वो इरेक्ट हो गया था उनका पोस्चर पूरा, सीधे खड़े रहने लगे थे। Which were using their hands, और हैंड्स भी जो है का यूज़ पूरी तरह से वो करने लगे about two crore year ago. Hmm, okay, first record of a human like animal hmm, is with us in the form of Ramapithecus ape from East Africa. और ये जो ह्यूमन लाइक एनिमल्स है इसका जो है फर्स्ट रिकॉर्ड हमको कहाँ पे मिला है? रामापिथेकस में। यहाँ पे जो दिख रहा है आपको पिक्चर में, फर्स्ट जो है मैन लाइक एप जो है हमें रामापिथेकस मतलब कि वन करोड़ ईयर एगो जो है वो दिखने लगा था, ठीक है। Afterward this ape ape grow in up in size and become more intelligent and thus the ape of a South Africa evolved about 40 lakh year ago. और उसके बाद में जो है इस एप में जो है बहुत वो ग्रोन होने लगे साइज में, एंड मतलब उसका साइज भी पहले छोटा था, फिर वो जो है ग्रो ग्रो अप होने लगे साइज से भी, और बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट भी जो है मतलब सोचने लगे, जैसे हम सोचते हैं आज वैसे ही वो भी सोचने लगे। And does the this ape of South Africa evolve about forty lakh year ago, और 40 लाख ईयर एगो जो है ये हमें साउथ अफ्रीका में जो है मिले, ठीक है। So the morphology of these human-like animals started to appear like to be the member of the uh, genus Homo hmm, about 20 lakh year ago and the skilled human developed. Hmm, तो इनकी जो मॉर्फोलॉजी है, हम्म, मतलब उनके जो बाहरी कैरेक्टर्स है, this human like animal, मतलब हमारे जैसे दिखने वाले जो एनिमल है, started to appear like to be the member of the genus Homo. ये जो है होमो में जो है उनका जो जीनस है वो होमो में कन्वर्ट हो गया about twenty lakh year ago. मतलब होमोसेपियंस जो है हमें कहा जाता है, तो ये होमो सेपियंस में आ गए, ठीक है। About twenty lakh years ago, ये कब हुआ? Twenty lakh years ago. And thus skilled human develop, और धीरे धीरे फिर जो है स्किल्ड ह्यूमन जो है वो डेवलप होने लगा। हम्म, मतलब हमने जो चार्ट में अभी देखा था स्किल्ड ह्यूमन, तो ये जो है बाद में डेवलप होने लगा। ये स्किल्ड ह्यूमन वो और twenty thousand sorry twenty lakhs year ago जो है वो डेवलप होने लगा। Then about fifteen lakh year ago human walking with erect posture, और उसके बाद में जो है fifteen lakh year ago human जो है चलने लगा वॉक विथ इरेक्ट पॉस्चर, मतलब अपने बैकबोन को जो है सीधी तरीके से रखकर, मतलब हम जैसे आज चलते हैं वैसे जो है वो चलने लगे। कब? Fifteen lakh years ago human walking with erect posture. ये जो दिख रहा है ये इरेक्ट पॉस्चर की से जो है वो चलने लगे, ठीक है।
It may have existed in China and Indonesia of Asian continent. और ये कहाँ पे मिले हमें? चाइना और इंडोनेशिया में। तो जब ये चाइना और इंडोनेशिया में जो ये इनका एग्जिस्टेंस हमें पता चला, हाँ, तब वो जो है चल चलते थे और उनका पॉस्चर भी जो है इरेक्ट हो गया था, मतलब वो सीधे चलने लगे थे। नेक्स्ट जो है evolution of a upright man continued in the direction of development its brain for the period of about 1 lakh years and mean, uh, and meanwhile it discovered the fire. तो इनका जो ये evolution है आप अपराइट मतलब सीधा जो मैन जैसे चलने का जो इनका जो evolution है वो कंटिन्यू रहा और वो आगे जो है डेवलप्ड होने लगे। उनका ब्रेन भी जो है बहुत ज़्यादा डेवलप होने लगा, वो सोचने लगे हमारे जैसे। और about 1 lakh year ago जो है वो फुल्ली जो है डेवलप जो है थे। And meanwhile it discovered the fire. और उन्होंने जो है फर्स्ट टाइम जो है फायर का जो है डिस्कवर किया। पहला डिस्कवर जो है मैन का फायर वो कब हुआ? 1 lakh year ago. Okay, brain of a 50,000 year old man had been, उनका ब्रेन जो है 50,000 year old man had been sufficiently evolved to extend that it could be considered as member of the class wise man. और इसको जो है एक समझदार मैन जो है कहा जाने लगा कब? जब मतलब 50,000 ईयर एगो उसका ब्रेन जो है वो डेवलप्ड हो गया था 50,000 ईयर एगो। और ये जो है वो सोचने लगा हमारे जैसे, और इसे जो है बाद में member of class wise man में जो है वो आने लगा, मतलब होमोसेपियंस, जो हम होमोसेपियंस है वैसे वो समझदार आदमी कहलाने लगा। Okay, Neanderthal man can be considered as the first example of a wise man. और नियंदर नियंदरथल जो है हमने जो अभी डेवलपमेंट में इनके देखा था, ये जो नियंदरथल्स है ये जो है वाइज मैन कहलाने लगा। कब? 1,50,000 ईयर एगो, मतलब पहले। ओके, तो Neanderthal man can be considered as the first example of a wise man. The uh, Cro-Magnon man evolved about 50,000 years ago and afterward this evolution had been faster than the earlier. Hmm? और लास्ट जो है क्रो-मैग्नॉन मैन जो है फिर इवॉल्व हुआ, डेवलप हुआ about 50,000 year ago and afterward this evolution had been faster than the earlier. ये जो है क्रो-मैग्नॉन मैन जो है ये फुली डेवलप मैन कहलाने लगा 50,000 ईयर एगो। और जो है इसके बाद में जो डेवलपमेंट है वो बहुत ज़्यादा फास्टर होने लगा।
तो this evolution has been faster than the earlier. About 10,000 year ago, hmm, wise man started to practice the agriculture. और 10,000 year ago पहले जो है ये जो वाइज मैन है, ये जो समझदार जो मैन का डेवलपमेंट हुआ वो जो है एग्रीकल्चर मतलब खेत जो है करने लगा। उनको समझ में आने लगा कि हमें कौन से जो है क्रॉप ग्रो करने चाहिए, उनको खाने के लिए जो भी चीज़ें चाहिए रहती थी वो वो जो है लगाने लगे, मतलब वो एग्रीकल्चर जो है फॉर्म करने लगे, उन्होंने स्टार्ट कर दिया। So it started to rear the cattle herd and establish the cities. उन्होंने जो है कैटल को जो है वो मतलब अपने साथ में रखने लगे। हाँ, उसका भी यूज़ जो है कैटल का, हाँ, क्योंकि वो उनसे दूध मिल रहा है उनको, हाँ, तो वो उसके लिए जो है और वो खेतों के काम में भी यूज़ हो रहा है तो उनका यूज़ भी उनको जो है समझ में आने लगा। वो सिटीज़ में रहने लगे, मतलब उनको एक रहने का जो है मतलब मिल के रहने का एक फ़ायदे उनको पता चले और इसीलिए वो जो है सिटीज़ बनाने लगे। हाँ, देन कल्चरल डेवलपमेंट होने लगा took place. Art of writing was invented about five thousand year ago. और फाइव थाउजेंड ईयर एगो जो है उनमें राइटिंग की कला भी जो आ गई। And thus the history and been started. और जो अब हम हिस्ट्री जो पढ़ते हैं वो हिस्ट्री जो है वो बनने लगी। So modern science emerge about 400 year ago. और ये जो मॉडर्न साइंस है, साइंस जो पहले से ही चल रहा है साइंस, लेकिन मॉडर्न साइंस की शुरुआत जो है कब हुई? 400 year ago. And industrial society was establish after about 200 year ago. और उसके बाद में जो है 200 ईयर्स एगो जो है इंडस्ट्रीज जो है डेवलप होने लगी। We have reach at this stage and still we are reaching searching the details of a root of a human ancestor. और अभी भी जो है हम जो हमारा रूट है, मतलब हमारे एंसेस्टर है, उसके बारे में अभी भी जो है सर्च कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं। और आज तो हमारे में बहुत सारा डेवलपमेंट हो गया है। आज हम कंप्यूटर से खेल रहे हैं, इंटरनेट से खेल रहे हैं, बहुत सारा स्पेस में हमारे डेवलपमेंट हो चुका है, बहुत सारा डेवलपमेंट जो है अभी हो चुका है। फिर भी जो है हम क्या सर्च कर रहे हैं, हमारा रूट, हमारे एंसेस्टर, हमारा ह्यूमन बीइंग कैसे डेवलप हुआ उसके बारे में जानने की कोशिश कर ही रहे हैं। तो ये जो डेवलपमेंट हमने मैन का यहाँ पे देखा, हाँ, ह्यूमन EVOLUTION, इसमें हमें क्या पता चला है कि हमारा जो एंसेस्टर है, हाँ, वो शुरुआत में कैसे दिखता था, ह्यूमन लेम्यूर लाइक, जिसको कि एक टेल थी, वो सेवन लाख करोड़ करोड़ पहले जो है डेवलप हुआ। उसके बाद में उसकी जो टेल है वो चले गई और फिर बाद में उस वो जो है थोड़ा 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 जो है सीधा होने लगा और इस तरह से जो है उनमें जो है थोड़े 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 डेवलपमेंट आते गए। बाद में वो जो है कुछ काम भी करने लगा ये जो है ये हमें दिख रहे हैं औजार वगैरह उनके पास में उनका ब्रेन जो है वो डेवलप होने लगा और ब्रेन डेवलप होने के बाद में वो सोचने लगा नियंदरथल जो है वाइज मैन के नाम से जाना जाता है वो one lakh fifty thousand year जो पहले जो है वो आया तो उसके बाद में जो है क्रो मैग्नम मैन जो है फिफ्टी ईयर्स एगो जो है हमारे जैसा मैन जो है हो गया। और फिर बाद में उनका डेवलपमेंट जो है मैन का डेवलपमेंट बहुत फास्टर होने लगा। यहाँ पे जो पिक्चर में बताया गया है उसका ब्रेन कैसे डेवलप हुआ है पहले छोटा था फिर थोड़ा बड़ा हो गया, बड़ा हो गया और फिर वो सोचने लगा, कुछ काम करने लगा, उसके हैंड्स डेवलप हुए, वो चलने लगा तो बहुत सारे काम करने लगा। ओके, सबसे पहला जो डिस्कवर उन्होंने किया फायर का, जो वन लाख ईयर पहले, बाद में जो है बहुत सारे डेवलपमेंट फिर होने लगे। उसके बाद में वो एग्रीकल्चर मतलब खेती भी करने लगा और धीरे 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 जो है बहुत सारे जो डेवलपमेंट होते गए, ये हमने पूरा इसमें देखा है। तो यहाँ पर जो है हमारा ये लेसन ख़त्म हो रहा है। इसके एक्सरसाइज जो दिए हैं वो आपको करने हैं। अगर इसमें कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर भेज सकते हो। तो इसके लिए जो है आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो तो दोस्तों यहाँ पर जो है ये वीडियो ख़त्म हो रहा है, मतलब ये लेसन भी पूरा हमारा ख़त्म हो रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आपको इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है। और thank you for visit this RAJARSHEE CLASSES. And ऐसे ही आपको सभी जो साइंस और हिस्ट्री के जो वीडियो वो चाहिए है तो आपको जो है बेल बटन को क्लिक करना पड़ेगा और आपको सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले जो है मिलते जाएंगे। Thank you for watching this video. Have a nice day ahead.